तो hey guys, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया ही होंगे। तो गाइस अगर आपने इस वीडियो पे क्लिक कर दिए है तो गाइस वीडियो को पूरा देख के जाओ, क्योंकि आपका 4 मिनट जाएगा तो कुछ नहीं जाएगा, ठीक है ना। इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक है ना। आप एक नूब हो या आप एक प्रो हो, ठीक है ना, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा इस वीडियो में। तो गाइस इस वीडियो में मैंने बात किया कि ड्रैग हेडशॉट के बारे में, ठीक है ना। हमारा क्या होता है कि जब हम ड्रैग हेडशॉट मारते हैं तब क्या होता है कि वो पूरा हेड तक नहीं जाता, ठीक है ना, वो बॉडी शॉट से हमें किल आता है। तो गाइस अगर आप ये वाले सेटिंग कर लेते हो ना तो गाइस 100% आपका हेडशॉट रेट बहुत ही बढ़ जाएगा। हाँ गाइस बहुत ही बढ़ जाएगा, मेरा विश्वास करो। गाइस वीडियो को पूरा देखना, एंड तक देखना, ठीक है, और बिल्कुल कहाँ पे स्किप मत करना। अगर गाइस स्किप करोगे तो आपको समझ नहीं आएगा कि मैंने किस चीज़ के ऊपर बात की कि आपको क्या करना है। और गाइस एक बात बताना चाहता हूँ कि गाइस आप लोग मुझे सपोर्ट नहीं कर रहे हो यार, मैं इतना मेहनत करके अच्छी अच्छी वीडियो बना रहा हूँ, आप लोग सपोर्ट नहीं कर रहे हो। तो गाइस प्लीज़ सपोर्ट करो यार, एक मोटिवेशन लाओ। तो गाइस इस वीडियो में हम 15 लाइक एम रखते हैं, तो गाइस प्लीज़ हो सके तो कंप्लीट कर देना। और गाइस अगर आप चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। तो गाइस आइए वीडियो को शुरू करते हैं हमारे एक छोटे से इंट्रो के बाद। तो गाइस मैंने यहाँ पे कुछ क्लिप्स यूज़ किए हैं आपको समझाने के लिए कि गाइस आप यहाँ पे देख सकते हो कि मैं स्कार से मार रहा हूँ और मेरा स्कार का जो स्किन है ना वो मैंने इक्विप नहीं किया है, मैंने नॉर्मल स्किन से मार रहा हूँ। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो कि मेरा हर एक आखिरी गोली ना उसके हेड पे जा रहा ही जा रहा है। इससे क्या हो रहा है कि मुझे हेडशॉट से किल आ रहा है। आप देख सकते हो गाइस, यहाँ पे देखो, देख सकते हो गाइस मेरा हर एक गोली, ठीक है ना, उसके हेड पे ही जा रहा है। पहले गाइस बॉडी पे एम लॉक होगा, उसके बाद क्या होगा कि आपका एम जो है वो पूरा हेड पे चला जाए। तो गाइस हमें कुछ नहीं करना है, हमें सिर्फ एक सेटिंग कर लेना है, ठीक है ना गाइस। आपको कुछ मेहनत नहीं करना है, ठीक है ना, आपको जस्ट एक सेटिंग कर लेना है जिससे कि आपका ये हेडशॉट लगने लगेगा, ठीक है ना। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो कि मेरा कैसा हेडशॉट लग रहा है। तो गाइस चलिए देख लेते हैं कि आपको क्या करना है, वो मेन सेटिंग क्या है, ठीक है ना।
तो गाइस क्या करना है आपको, आपको चले जाना है अपने सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको चले जाना है कस्टम हुड में। तो गाइस कस्टम हुड में आने के बाद देख सकते हो गाइस मेरा यहाँ पे जो पेट का जो आइकन है, ठीक है ना, मैंने उसको यहाँ पे रखा है। आप चाहिए तो इमोट वाले को भी रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो क्या करना है, ये जो आइकन है ये बिल्कुल बीचों बीच आपके जो एम है क्रॉसहेयर है उसके बीचों बीच आपको रख देना है। रख के इसके साइज कर देना है एकदम छोटा, ठीक है ना गाइस। छोटा करने के बाद इसका जो ट्रांसपेरेंसी है ये हाई रखोगे तो गाइस आप जब स्कोप करके किसी को मारोगे तो उसका हेड नहीं दिखेगा। तो क्या करना है, इसका ट्रांसपेरेंसी ना थोड़ा कम कर देना, ठीक है ना गाइस। तो यहाँ पे आप 40 रख सकते हो, ठीक है ना। सिर्फ यही काम आपको करना है।
Guys thanks for watching. Guys video को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।